नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए बैठक दर बैठक चल रही है। दिल्ली से लेकर के मुंबई तक बैठक हो रही है, लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पा रहा है। ये रोज हो रहा है कि एक दो दिन में समाधान निकल पाएगा। समाधान निकले कैसे, एक एक शब्द पे बहस हो रही है। और मैं आपको ऐसी जानकारी देने जा रहा हूं कि सोच भी नहीं सकते कि वहां किस तरह से जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो इन तीनों के आ, सरकार बनने में कारगर साबित हुआ और उसकी आड़ ली गई, भारतीय संविधान की आड़ ली गई सहमति बनाने के लिए। दरअसल हुआ ये था कि जब पांच-पांच नेताओं की कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाने के लिए मीटिंग कमेटी बनी और उसकी मीटिंग हुई, तो जब उन्होंने अपना मोटा मोटी सहमति बना ली और शिवसेना को बताया, तो शिवसेना को सबसे ज़्यादा जो ऑब्जेक्शन था वो ऑब्जेक्शन था सेकुलरिज्म वर्ड को लेकर के, क्योंकि उसने आज तक इस शब्द को स्वीकार ही नहीं किया। तो जैसे ही शिवसेना को बताया गया उसने रिजेक्ट कर दिया कि इस वर्ड को हम स्वीकार नहीं कर सकते, ना ये कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में शामिल होगा। शिवसेना के जो 56 विधायक हैं उसमें से बताया ये जा रहा है कि मराठवाड़ा और पश्चिमी महाराष्ट्र के 17-18 विधायक जो है विरोध कर रहे हैं इनके साथ मिलकर के सरकार बनाने के, तो उनका भी एक प्रेशर है। तो जब सेकुलरिज्म वर्ड पे पूरी मीटिंग अटक गई, फिर ये हुआ कि क्या रास्ता निकाला जाए। ये भी तो ठीक बात नहीं है कि इस एक शब्द के लिए जो है ये पूरी मीटिंग ही जो है फंस जाए या इसमें कोई कंक्लूजन ना निकले। तो फिर उसी मीटिंग में किसी ने सुझाया कि ऐसा करते हैं कि सेकुलरिज्म वर्ड के बजाय भारतीय संविधान की प्रस्तावना शब्द का इस्तेमाल करते हैं। अब भारतीय संविधान के प्रस्तावना में क्या कहा गया है, कैसे इस पे सहमति बनी, अब ये भी सुन लीजिए कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो कहा गया है, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन से उसमें तीन वर्ड्स जोड़े गए थे, इंदिरा गांधी ने जोड़ा था। आ, और उसके बाद भारतीय संविधान का प्रस्तावना कुछ इस तरह से बना कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, अब कुछ लोग इसको धर्मनिरपेक्ष बोलते हैं, कुछ पंथ निरपेक्ष बोलते हैं। पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्रदान करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता, अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। तो शिवसेना तब तैयार हुई जब सेकुलरिज्म का अनुवाद जो है उसको धर्मनिरपेक्ष ना कहा करके पंथ निरपेक्ष कहा गया। वैसे सुषमा स्वराज इस वर्ड का बार बार इस्तेमाल किया करती थी, अब वो इस दुनिया में नहीं है कि सेकुलरिज्म का जो असली अनुवाद होगा वो पंथ निरपेक्ष होगा, न कि धर्मनिरपेक्ष होगा। धर्मनिरपेक्ष तो कोई हो ही नहीं सकता।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि जिस सरकार के बनने से पहले इस एक एक शब्द को लेकर के इतने मतभेद उभर रहे हैं, वो सरकार बनने के बाद जिसकी नीतियाँ 180 डिग्री पे अलग अलग है, यानी कि कहाँ शिवसेना कहाँ कांग्रेस, एनसीपी तो थोड़ी देर के लिए कह सकते हैं कि उसकी कोई नीति सिद्धांत नहीं, वो किसी के साथ जुड़ सकती है, हालांकि वो भी निकली है कांग्रेस से ही, तो उसको चलाने में और बनाने में कितनी दिक्कत होगी। इसके बाद जो दूसरा मसला अटका वो एनसीपी के साथ सीएम की कुर्सी को लेकर के, और ये बात सही है कि एनसीपी ने वही शर्त रखी शिवसेना के सामने जो शिवसेना ने बीजेपी के सामने रखी थी, यानी कि आपके 56 एमएलए और हमारे 54 एमएलए, तो क्यों आप ही का ढाई साल तक मुख्यमंत्री, हमारा क्यों नहीं? बात तो सही है। तो लिहाजा रोटेशनल, अब इस पे भी काफ़ी दिनों तक बात अटकी रही। अब कहा यह जा रहा है कि इसको लेकर के अब फार्मूला निकल गया है, देखते हैं फाइनली क्या फार्मूला निकलता है। और कांग्रेस जो है कर्नाटक मॉडल के फेल होने से जो है बहुत ज़्यादा परेशान है। इससे केरल लॉबी का या सात यूनिट का जो दबाव है वो तो है ही है, चूँकि कर्नाटक में जो एक्सपेरिमेंट हुआ था वो बुरी तरह से फेल हुआ, एक साल बामुश्किल सरकार चली और उसमें भी सरकार के न जाने कितनी गति हुई, उसकी वजह से परेशान है कि ऐसा ना हो कि महाराष्ट्र में भी वैसा ही कुछ हो तो फिर ना इधर के रहेंगे ना उधर के रहेंगे। स्वाभाविक सी बात है कि शिवसेना जैसे हिंदूवादी पार्टी के साथ जाएंगे तो जो उसका डेडिकेटेड वोट बैंक है, ख़ासतौर से अल्पसंख्यक मुसलमान, वो उसको तो बुरा लगेगा ही। बहुत सारे इसमें झोल है, बहुत सारे अंतर्विरोध हैं और इन्हीं अंतर्विरोधों की वजह से इतनी देरी हो रही है। शरद पवार मजे हुए राजनीति के खिलाड़ी हैं, वो जानते हैं, समझते हैं, डबल गेम कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि शिवसेना के साथ दिक्कत हो सकती है, तो यदि भाजपा भी उनको लपकने के लिए तैयार है तो अभी देखते हैं कि जब तक ये सरकार बन नहीं जाती है तब तक अभी इसमें कितने झोल आते हैं, कितनी दिक्कतें आती है, रोज़ नई बात आती है और सरकार बन जाने के बाद भी जो है वो दिक्कत ख़त्म नहीं होने वाली है, क्योंकि दिक्कत जो है सैद्धांतिक है, विचारधारा का है। तो चलिए देख लेते हैं कि शाम तक अभी एक और कांग्रेस की और एनसीपी की बैठक होने वाली है, उसके बाद मुंबई में बैठक होगी, उसके बाद कुछ ऐलान हो सकता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।